स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल श्रीविद अमन कुल्मी तो आज हम क्लास 10 के बच्चों के लिए आपका जो हिंदी का पेपर दा उसका सेट 3 डिस्कस करेगी तो सेट 1 और सेट 2 की वीडियो मेरे चैनल पर पहले ही अपलोड है अगर आपका सेट 1 है तो आप स सेट 1 में और सेट 2 में और 3 में कोशन सारे ही सिमिलर है बस आपको उपर नीचे कर दें यहां पर पैसेज पहले दे दिया है और दूसा पैसेज पहले फरस्ट में पहला पैसेज आगे है यह उल्टा पुल्टा कर दिया है बस बाकी कोशन सेम है मार्किंग स्कीम भी सेम ही हो अभी तेले आप देख सकते हैं मेख आये बंःचन के सबर के ये थोड़ा कुछों अलग आया है गुल्कॉर मेख नदन के सबर के आ सकते हैं तो ये मानबी करेंठ आलंकार है क्योंकि मेख इंसान कुईकर बंःचन तक और इंसान होता है जस लाइक इसमें अलंकार बताना है तो इसमें उत्प्रिक्षा अलंकार हो जाएगा मनु लग जया इसलिए और फिर वैसर इधर गांडीव गुंड से बिन जैसे ही हुआ धर से जैदत का उधर सिर्फ शित्र वैसे ही हुआ यहां पर आपको चार पद परीचे करने थे इन सभी की इसमें पद परीचे भी आपके जो कोशें में दे रखें वो अलग दे रखें सैट बन से और मतलब कियां पर ग्रामर पूरी अलग दे रखें आप देख सकते हैं दो देन आपके जो कोशें आंसर है वो हम एक बार देखते हैं कि वो अलग डिफेंट है यह नहीं आपके जो पैसेज है पैसेज में से आंसर टूरने वो भी सेम है सैट वन और टू सेम है तो आपको अब ब्लेम करने का मौकाड ही मिलेगा कि हाँ सैट टू इजी था यह सैट वन इजी था अड़ यहां पर भी सारे कोशें मैं जितना देख रहूं कि यह सिमलर ही आपको दे रखें यह कोशें बट आपका चार नंबर का ही पहले नंबर आपको फिर तीन नंबर वाले कोशें दे दिये तो ऊपर नीचे करा है बाकी पूरा पेपर काफी इजी था सैट्शन भी काफी इजी था और पैने चत्ता भी आपको करवाया था अगर आपने वीडियो देख्योंगी तो कोशें उन्हीं में से आए उत्सा वाला कोशन उन् है अभी आपको क्या करने मुझे कमेंट सेक्षिन मरें कि आपका पेपर कैसा गया अच्छा गया बुरा गया किसे ब्रता के मैसमें बदाएंगे और important questions जो आपके previous year में आते हैं और इस साल भी आने के chances अब वो भी आपको करवा दूँगी तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और bell icon को on कर दीजिए thanks for watching you, bye bye guys